नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India का मसालेदार प्रोग्राम बॉलीवुड गपशप और आपके साथ मैं हूं शिवानी और एक बार फिर से मैं लेकर आई हूं बॉलीवुड की चटपटी और मसालेदार खबरें। तो चलिए करते हैं शुरुआत स्पाइसी खबरों के साथ। भाई सीरियल इमली में आदित्य ने इजहार मोहब्बत तो कर ही लिया था, लेकिन अब उसका सरेआम ऐलान भी कर दिया और वो भी सभी घर वालों के सामने। आदित्य ने बता दिया हर किसी को कि इमली मेरी पत्नी है और मेरी पत्नी का सम्मान होना चाहिए। जो सच इमली कभी नहीं चाहती थी, जिस सच को इमली ने कब से छुपा रखा था, उस सच को छिपाने में आदित्य भी इमली का साथ दे रही थी। वो सच आखिर आ ही गया आदित्य के घर वालों के सामने। आज जब इमली और आदित्य के रिश्ते पर सवाल उठे तो भाई आदित्य का गुस्सा कोई नहीं रोक पाया। उसने सबके सामने चिल्लाकर बोल दिया कि हाँ, इमली मेरी पत्नी है। मालिनी से शादी करने के बाद उसे इमली से प्यार हुआ। ऐसी कितनी बातें आदित्य और इमली के अलावा बहुत कम लोग ही जानते थे। वो बात अब सबको पता चल गई। अब जाहिर सी बात है कि इमली का साथ तो घर वाले बिल्कुल नहीं देंगे, इसलिए आज आदित्य ने घर वालों के सामने इमली के साथ सात फेरे ले लिए और अब वो उम्मीद करता है कि घर वाले उसकी पत्नी का सम्मान करेंगे। अब आप सब ये तो जानते ही हैं कि इमली के लिए आसान नहीं होगा सच जानने के बाद घर वालों के साथ उसी तरीके से रहना। खैर ये तो बात की बात है, देखते हैं आगे क्या होता है। बॉलीवुड की पंगा क्वीन, अरे अब तो आप समझ ही गए होंगे ना, हम बात कर रहे हैं सोशल मीडिया पर सबसे ज्यादा कंट्रोवर्सी में रहने वाली कंगना की। वैसे तो सक्सेसफुल और पॉपुलर एक्ट्रेस कंगना रनौत की फैन फॉलोइंग की जो लिस्ट है ना, वो जरा लंबी है। अब इन्हीं फैंस में से एक छोटी फैन है जो लगभग परफेक्ट तरीके से कंगना की नकल करके सबका ध्यान अपनी तरफ खींच रही है। इस 9 साल की बच्ची ने कंगना का भी ध्यान अपनी ओर खींच लिया है। कंगना की तरफ से उस बच्ची को एक बहुत प्यारा सा मैसेज भी मिला है। सनमपुरी नाम की ये बच्ची छोटी कंगना के नाम से सोशल मीडिया पर फेमस है। इस बच्ची के न सिर्फ कंगना के जैसे कर्ली बाल हैं, बल्कि वो कंगना की तरह एक्टिंग भी करती है। अपनी नन्ही फैन की अदाओं को देखकर कंगना रनौत काफी इंप्रेस हो गई और कंगना खुद को रोक नहीं पाई। कंगना ने अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर इस छोटी बच्ची की वीडियो को शेयर करते हुए लिखा, ओए छोटी, तू पढ़ाई भी करती है या सारा दिन बस यही करती है? जिस पर बच्ची ने जवाब दिया, मैं क्लास टॉपर हूँ। वेल, कंगना के इस कमेंट ने तो सनमपुरी का दिन ही बना दिया। आपको बता दें कि कंगना और छोटी कंगना की मुलाकात अमृतसर में हो चुकी है। सनमपुरी कंगना की तरह कपड़े पहनती हैं और कंगना की तरह पोज देने की भी कोशिश करती हैं और वो अपनी फोटोज से फैंस का दिल भी जीत लेती हैं। अरे खामोश, क्योंकि अब आ रहे हैं हमारे बिहारी बाबू शत्रुघ्न सिन्हा, जिन्होंने अपनी शादी के इकतालीस साल पूरे कर लिए हैं। शत्रुघ्न सिन्हा और पूनम सिन्हा ने कई साल एक साथ बिताए हैं और बिना किसी अड़चन के इन सालों की संख्या काफी लंबी हो गई है। भाई इकतालीस साल कम थोड़ी होते हैं। वहीं अपने लविंग पेरेंट्स की सालगिरह के मौके पर उनकी लाडली बेटी सोनाक्षी ने उन्हें गिफ्ट दिया है।
सोनाक्षी सिन्हा अपने दोनों भाई लव और कुश सिन्हा के साथ मिलकर एक नए इनिशिएटिव की शुरुआत की है, जिसे उन्होंने हाउस ऑफ क्रिएटिविटी का नाम दिया है। वैसे शत्रुघ्न और पूनम की जोड़ी जितनी कमाल की दिखती है, उतनी कमाल की उनकी लव स्टोरी भी है। क्या आपको पता है कि शत्रुघ्न सिन्हा की पहली नजर का प्यार है पूनम सिन्हा? जी हाँ, एक चलती ट्रेन में शत्रुघ्न सिन्हा और पूनम चंद्रमणिका की मुलाकात हुई थी। दरअसल रोती हुई पूनम ने उनका ध्यान अपनी तरफ खींचा था। पूनम गजब की खूबसूरत थी, वो मिस यंग इंडिया भी रह चुकी थी। जब शत्रुघ्न ने पूनम को रोते हुए देखा तो उन्हें चुप कराने के लिए एक मैगजीन पर लिखा कि इतनी सुंदर लड़की को रोना शोभा नहीं देता। हालांकि पूनम को उनकी यह हरकत बिल्कुल पसंद नहीं आई थी और पूनम ने वो मैगजीन फेंक दी। लेकिन किस्मत ने दोनों को एक बार फिर से मिला दिया और बस फिर क्या था, शत्रुघ्न ने इस बार अपने दिल के बात पूनम से कहते हुए उनको प्रपोज कर डाला। खूबसूरत पूनम भी तब फिल्मों में काम करने लगी थी और शत्रुघ्न के साथ बढ़ती नज़दीकियां सबका ध्यान बटोरने लगी थी। हालांकि पूनम की मां को इस रिश्ते से सख्त ऐतराज था। ये बात खुद शत्रुघ्न ने बताया था कि जब उन्होंने अपने भाई के जरिए इस बात को पूनम की मां तक पहुंचाई तो पूनम की मां ने रिश्ते को साफ ठुकरा दिया। उन्होंने साफ-साफ कह दिया था कि मेरी बेटी गोरी है और तुम्हारा भाई कालिया है। पूनम और शत्रुघ्न की लव स्टोरी में रीना रॉय नाम का ट्विस्ट भी आया था। जब शत्रुघ्न पूनम को डेट कर रहे थे तो उन्हीं दिनों में उनका अफेयर रीना रॉय के साथ भी चल रहा था। खास बात ये थी कि रीना शत्रुघ्न से उम्र में 11 साल छोटी थी, फिर भी ये फासला उन्हें अपने प्यार के आगे कम लगा। दोनों इस कदर प्यार में डूबे थे कि लोग इनकी शादी का इंतजार कर रहे थे। लेकिन जब इस अफेयर की खबरें पूनम तक पहुंची तो उन्होंने शत्रुघ्न पर शादी का दबाव बनाना शुरू कर दिया और आखिरकार शत्रुघ्न ने रीना का दिल तोड़कर अचानक पूनम से शादी कर ली। अब इस जोड़ी को एक दूसरे का साथ निभाते हुए पूरे इकतालीस साल का लंबा अरसा हो गया है। फिल्म इंडस्ट्री या बॉक्स ऑफिस पर तो इस बिजली का उतना कहर नहीं टूटा जितना असर दो बड़े धुरंधरों के दिलों पर इन्होंने किया। इनके दीवानों ने यूं ही इनका नाम बिजली नहीं दिया। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं संगीता बिजलानी की। वैसे तो संगीता ने अपने करियर की शुरुआत बतौर मॉडल की थी और फिर बनी ये मिस इंडिया, और जैसा बॉलीवुड में अक्सर होता है वही हुआ। अब मिस इंडिया को तो फिल्मों में आने का मौका मिल ही जाता है। इनके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ, इनको मौका मिला और ये रातों रात स्टार बन गई। फिल्मों में नहीं तो कंट्रोवर्सी में संगीता कभी पीछे नहीं रही। एक्ट्रेस संगीता बिजलानी और सलमान खान का रिलेशनशिप और ब्रेकअप तो किसी से नहीं छुपा है। वो भी एक वक्त था जब दोनों की शादी के कार्ड तक छप गए थे, लेकिन फिर दोनों ने अलग होने का फैसला ले लिया। लेकिन आपको बता दें कि अब सलमान और संगीता बिजलानी अच्छे दोस्त हैं और एक दूसरे के साथ फ्रेंडशिप वाला बॉन्ड भी शेयर करते हैं। हाल ही में एक इंटरव्यू में संगीता ने सलमान के साथ अपने रिश्ते को लेकर बात की है। संगीता ने कहा कि कनेक्शन कभी ब्रेक नहीं होता और ना ही कनेक्शन कभी दूर जाते हैं। आपके पार्टनर, स्कूल के दोस्तों के बीच का प्यार कभी कम नहीं होता। लोग आएंगे और जाएंगे, जिंदगी में कोई भी परमानेंट नहीं होता। इसका मतलब ये नहीं कि आप गुस्सा महसूस करते हैं। मेरी ज़िंदगी में एक समय ऐसा भी आया जब मैं बचकानी और बेवकूफ़ थी, लेकिन अब मैं मैच्योर हो गई हूँ। इससे पहले भी कॉफी विद करण में सलमान ने संगीता के साथ रिलेशन के बारे में बात की थी। उन्होंने कहा था, एक समय था जब मैं वास्तव में शादी करना चाहता था और फिर बात नहीं बनी। मैं हमेशा इतना करीब आया हूँ, लोगों के पैर ठंडे हो गए हैं। बॉयफ्रेंड ठीक है, पर इसे जिंदगी भर झेलना पड़ेगा क्या संगीता के साथ? यहाँ तक कि कार्ड भी प्रिंट कर दिए गए थे। वहीं वर्क फ्रंट पर संगीता ने उन्नीस सौ सतासी में आदित्य पंचोली के साथ कातिल से बॉलीवुड में कदम रखा। इसके अलावा वो त्रिदेव, हथियार और जुर्म जैसी फिल्मों में भी नजर आ चुकी हैं। बॉलीवुड एक्टर कार्तिक आर्यन पिछले काफी दिनों से फिल्म डायरेक्टर्स के साथ मतभेदों की वजह से खूब सुर्खियों में हैं। लगातार उनके हाथ से एक के बाद एक कई बड़ी फिल्में निकल जाने की खबरें आई। सबसे पहले प्रोड्यूसर करण जौहर ने अनप्रोफेशनल बिहेवियर के चलते उन्हें फिल्म दोस्ताना टू से बाहर का रास्ता दिखा दिया और इसके बाद रेड चिलीज एंटरटेनमेंट ने भी उन्हें फ्रेंडी का हिस्सा नहीं बनने दिया। इन खबरों से कार्तिक के फैंस काफी सैड हैं। हालांकि अब कार्तिक आर्यन के फैंस के लिए एक और शॉकिंग न्यूज सामने आई है। खबर है कि कार्तिक की अपकमिंग फिल्म भूल भुलैया टू की रिलीज डेट को अगले साल तक के लिए आगे बढ़ाया जा सकता है। खबरों की माने तो बताया गया है कि भूल भुलैया टू की शूटिंग इसी महीने से शुरू होने वाली थी, लेकिन मेकर्स ने कुछ कारणों के चलते इसकी शूटिंग को अगले महीने तक के लिए बढ़ा दिया है। ऐसे में ये मुमकिन नहीं दिख रहा है कि फिल्म इस साल रिलीज हो पाएगी। सूत्रों के मुताबिक प्रोडक्शन हाउस से पूरी कास्ट और क्रू को एक ईमेल भेजा गया है, जिसमें उन्हें इस बात की जानकारी दी गई है। हालांकि इस फैसले के पीछे की वजह के बारे में अभी कुछ पता नहीं चला है। बता दें कि इस फिल्म में कार्तिक के अलावा कियारा आडवाणी और तब्बू भी अहम किरदार निभा रही हैं। फिल्म भूल भुलैया टू साल 2007 में रिलीज हुई अक्षय कुमार और विद्या बालन की सुपरहिट फिल्म भूल भुलैया का सीक्वल है। अक्षय की भूल भुलैया को डायरेक्टर प्रियदर्शी ने बनाया था, जबकि कार्तिक की भूल भुलैया टू का निर्देशन अनीस बज़मी कर रहे हैं और इस फिल्म के प्रोड्यूसर भूषण कुमार हैं। टीवी के famous reality show Bigg Boss 15 के लिए फैंस काफी एक्साइटेड है। वहीं सलमान खान के होस्ट किए जाने वाला ये शो काफी बज़ में भी रहता है। इस साल के सीजन के लिए इस शो के मेकर्स ने टीवी से लेकर बॉलीवुड के कई सितारों से भी बातचीत की है। इसी बीच अब लेटेस्ट खबरों में बताया जा रहा है कि टीवी के पॉपुलर शो भाभी जी घर पर हैं कि अंगूरी भाभी शुभांगी अत्रे को शो का ऑफर मिला है। जी हां, अब इस खबर का सच खुद एक्ट्रेस ने ही बताया है। दरअसल शुभांगी ने कंफर्म किया है कि उन्हें सीजन 15 के लिए ऑफर मिला है, लेकिन वो लॉन्ग रनिंग टीवी शो भाभी जी घर पर हैं को नहीं छोड़ेंगी। शुभांगी ने कहा कि मुझे बिग बॉस शो में बतौर कंटेस्टेंट बनकर कैसा लगता है ये नहीं पता, लेकिन मेरा दिल बहुत कोमल है। मैं घर में जब भी बिना किसी बात के लड़ाई होती है तो थोड़ी निराश हो जाती हूँ, क्योंकि मैं ये नहीं कर सकती। जानकारी के लिए बता दें कि एनटीवी के शो भाभी जी घर पर हैं के सभी किरदार हर घर में पॉपुलर हैं। शो की पुरानी अंगूरी भाभी यानी कि शिल्पा शिंदे बिग बॉस 12 की हिस्सा रह चुकी हैं और शिल्पा ने शो को जीता भी था। शुभांगी ने आगे कहा कि मैं अपने शो के प्रति अपनी जिम्मेदारी समझती हूँ।
मैं उधर पार्टिसिपेट करके और बिग बॉस हाउस में बंद होने के लिए इस शो को नहीं छोड़ूंगी और अपने ऑडियंस को निराश नहीं करूंगी। उन्होंने बताया कि ये पहली बार नहीं है, हर साल मेरे से इस शो में शामिल होने की बात पूछी जाती है। यही वजह है कि उन्होंने इस शो को फॉलो करना शुरू किया था। बॉलीवुड की बेबो करीना कपूर खान और नवाब सैफ अली खान इसी साल फरवरी में दोबारा पेरेंट्स बने। जी हां, करीना ने एक और बेबी बॉय को जन्म दिया। लंबे वक्त से फैंस करीना सैफ के छोटे नवाब का झलक देखने का इंतजार कर रहे हैं, तो वहीं सैफीना के बेटे के नाम को लेकर भी फैंस कई तरह के कयास लगा रहे हैं। अब फैंस की एक्साइटमेंट को खत्म करते हुए बेबो और सैफ के बेटे का नाम का खुलासा हुआ है। खबरों की माने तो सैफ और करीना ने अपने बेटे का नाम जेह रखा है। Bollywood Gupshup में फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।